हृदे रेखा में यदि वाई का निशान बनाऊ तो उसका क्या मतलब होता है हृदे रेखा को देख कर हम क्या क्या जान सकते हैं ये सारी चर्चाएं में स् भीडियो में करने वाला हो जैश्री महाकाल मैं रहुल टिवारी आप सभी का अपने सिर्म हिर्दे से श 거죠 गता हूँ हिर्दे रेखा देखे के हम आपकी भावनाओं का पता लगा सकते हैं हम आपके समवेदना देख सकते हैं हम आपकी साधी का देख सकते हैं कि आप लव मेरीच करेंगे या अरेंज मेरीच करेंगे यदि हिर्दे रेखा में वाई का निसान बना हो गुरु परवत के नीचे जो ये गुरु परवत है गुरू परवत की नीचे यदि मंगल परवत से निकल के जब यह रिखा आती है यहाँ पे यहाँ पे आपका वाई या भी का आकार का निशान बना हुआ है उस समय आप यह देख के पता कर सकते हैं कि जिसकी दो मुखे रिखाएं होती हैं ऐसे विक्ति multiple work करते हैं हर जगह हर छेत्र में दो परवतों से उनको एनरजी मिलती है एक तो सनी परवत से और एक गुरू परवत से जब दो परवत से एनरजी मिलती है तो वहाँ पे उनके जो कार्य सहली होती है वो बढ़ जाती है वहाँ पे उनका भाग्य उद्य हो जाता है हिर्दय की गती बढ़ जाती हो काफी सहन सेल हो जाते है किसी भी काम को लेके यदि बहुत बड़ा काम हो तो ऐसे विक्ति उसको समार सकते हैं कार्य भार के छित्र में बृद्धी कर सकते हैं खास कर ये देखा गिया है कि जिसकी हिर्दय रेखा स्ट्रेट हो और गहरा हो ऐसे व्यक्ति सिर्फ स्वार्थ के लिए कारे करते हैं सिवाए स्वार्थ के उनके जिवन में कुछ नहीं रहता है और हिर्दय रेखा यदि गहरी हो ऐसे व्यक्ति का विवा खास कर देखा गिया है प्रे में विवा ज्यादा होता है ये ज़ादातर संवेदना से भरे हुए होते हैं ये अध्यात्मी के तरफ ज़्यादा जुड़े हुए होते हैं ये जो हर्दयरेखा हर्दयरेखा ब्रियस्पती परवत से जुडती है तो धर्म कर्म के छहत्र में इनका बहुत बड़ा योगदान रहता है क्योंकि धर्म गुरु है ब्रिहस्पती रिखा जो इनका गुरु परवत है गुरु परवत से मिलने से धर्म के कारें इन से ज़्यादा होते है अधर्म इस काम से थोड़ा अपने आपको बचा के रखते है अध्यात्म से हमेशा जुड़े रहते हैं ये यदि हमारे बाती आपको अच्छे लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए जैस्री महाकार